हम तुम की रसोई में आप सबका एक बार फिर तहे दिल से बहुत बहुत स्वागत है।
और हमारी आज की रेसिपी है चूड़ा मटर।
सॉरी दोस्तों, हमें अगला वीडियो पोस्ट करने में काफ़ी लेट हो गया, प्लीज़ हमें माफ़ करें। और अब हम शुरू करते हैं अपनी ये रेसिपी।
और इसके लिए सबसे पहले हम लेते हैं चूड़ा, अदरक,
हरे मटर, हरी मिर्च स्वादानुसार, कुछ ड्राई फ्रूट्स जैसा कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं,
शुगर, कुटे हुए गरम मसाले,
देसी घी,
नमक स्वाद अनुसार
कटा हुआ हरा धनिया।
और फ्राई करने के लिए रिफाइंड ऑयल।
तो चलिए अब हम अपनी रेसिपी को शुरू करते हैं
सबसे पहले हम अपने चूड़े को करीब 10 से 15 मिनट पानी में भिगोकर रख लेते हैं। फिर हम अपने पैन को गरम करते हैं।
और उसमें डालते हैं रिफाइंड ऑयल।
साथ ही इसमें अदरक और मिर्च डालकर सौते कर लेते हैं।
और फिर हम इसमें ऐड करते हैं अपने हरे मटर और उसे थोड़ा हल्का आंच पर भून लेते हैं।
और इसमें ऐड करते हैं चीनी और नमक स्वादानुसार।
आइए अब हम ऐड कर लेते हैं अपने चूड़ा को। ध्यान रहे, इसे हमें कंटिन्यूअसली स्टर करते चले जाना है।
अब हम इसमें ऐड करते हैं गरम मसाला,
ड्राई फ्रूट्स,
हरा धनिया।
आइए अब हम इसे देसी घी के साथ एक फिनिशिंग टच देते हैं।
वाव, लीजिए आप सभी के लिए गर्मा गर्म चूड़ा मटर तैयार है।
तो जनाब खाइए, खिलाइए और ठंड का लुत्फ़ उठाइए।
और हाँ, साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।
बेल आइकन को ज़रूर दबाइएगा ताकि हमारे हर नए वीडियो आप तक पहुंच सके। धन्यवाद।
धन्यवाद।